नमस्कार दोस्तों, मैं vikashchodhary आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vikashchodhary में। और भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आए हैं गढ़ी मुझेड़ा, जिला मुजफ्फरनगर में। आपको ऐसी चीज़ दिखाएंगे आपने जीवन में नहीं देखी होगी। 800 साल पुराना स्विमिंग पूल दिखाएंगे। और ये जो आप देख सकते हैं बहुत ही पौराणिक जगह है ये, ठीक है जी।
मुगल शासन।
हाँ, मुगल शासन काल के टाइम की ये जगह है भाइयों, 800 साल पुरानी। ये जो आप देख रहे हैं ना मकबरे और ये कब्रें देख रही हैं ना, जब 800 साल पहले कोई बड़ा कर्नल जनरल गुजर जाता था तो उनके यहाँ कब्रें बनाई जाती थी, जैसे कि आप ये सामने देख सकते हैं। चलिए मैं आपको एक एक चीज़ बारीकी से समझाता हूँ। ये देख लो, ये इस तरह की कब्रें हैं, कोई कर्नल की है, किसी जनरल की है। और यहाँ पर और वो सामने आप देख सकते हैं वो है सैयद हुसैन जी का मकबरा। और ये देख लो कितनी बेहतरीन चीज़ है, ये बारादरा इसको बोला जाता है। और इसकी कारीगरी मैं आपको दिखाऊँ, ये ज्वाइंट है, मतलब इसमें चिनाई नहीं हुई है, ऐसे ही रखा गया है। ये देख लो, ये देख लो। और ये इतनी फेमस जगह है हमारे मुजफ्फरनगर की, बहुत कम लोग इस जगह के बारे में जानते हैं। और यहाँ से विदेश से, सऊदी से, दुबई से बहुत सारे लोग घूमने आते हैं। और यहाँ के ऊपर फिल्म भी बन चुकी है। अब तो ये पुरातत्व विभाग वालों ने इसे अपने अंडर में ले लिया है। ये देख लो, आप देख सकते हैं कम से कम 12-14 बीघे में ये पूरा मकबरा फैला हुआ है। और स्विमिंग पूल आपने जीवन में ऐसा नहीं देखा होगा। ठीक है जी, चलिए चलते हैं, हम आपको पूरा घुमाते हैं और यहाँ का इतिहास भी बताते हैं।
300 बीघे में
जो इसका पूरा मकबरे का एरिया है कम से कम 300 बीघे है। और जो ये बना हुआ है यहाँ पर,
अलग अलग स्टेप बाय स्टेप से बने हैं।
हाँ, स्टेप बाय स्टेप से जो बने हुए हैं भाइयों, वो 12-14 बीघे में है। ये देख लो। और कारीगरी इतनी ज़बरदस्त, मुग़ल शासक के टाइम की कारीगरी है यहाँ पर। अब हम आपको सबसे पहले, और ये देख लो यहाँ पर ये तिरंगा। सर अपना नाम बताइए आप।
एजाजुल।
एजाजुल। ये तिरंगा किसने लहराया था यहाँ पर?
सर ये तिरंगा लहराया था, पुरातात्विक विभाग वालों ने लहराया था
अच्छा, 15 अगस्त में।
15 अगस्त को।
ये देख लो भाई, और ये अपना सामने तिरंगा यहाँ पर लहरा रहा है। ये तिरंगा यहाँ पर 15 अगस्त में पुरातत्व विभाग वालों ने लहराया था। और ये यहाँ पर लिखा हुआ है सैयद सैफ खान और उनकी माँ का मकबरा। ठीक है जी, ये देख लो, बहुत ही पौराणिक जगह आज हाथ लगी है भाई। मैं भी मुजफ्फरनगर से हूँ, पर इस जगह के बारे में मुझे नहीं पता था। चलिए पहले वहाँ चलते हैं, ठीक है, और उसके बाद हम आपको स्विमिंग पूल दिखाएंगे। मतलब बाय का कुआं भी आप इसको बोल सकते हैं, बाय का कुआं बोला जाता है। ये देख लो जी, बहुत ही बेहतरीन। और जो भी हमारे मुजफ्फरनगर, मेरठ, पश्चिम उत्तर प्रदेश के भाई हैं, उनको मैं कहूँगा यहाँ पर ज़रूर आना, बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पर फिल्में भी बनती है भाइयों, काफ़ी फिल्में गाने बन चुके हैं यहाँ पर। ये देख लो, ये यहाँ पर लिखा हुआ है सैयद हुसैन का मकबरा। अच्छा सर, हमें थोड़ा सी इसकी हिस्ट्री के बारे में बताइए, ये कब बना था, कैसे बना था?
ये हुमायूं के शासनकाल में बना हुआ है।
वो 2 मिनट ये देख लो पहले आप इसका गेट देख लो भाई, 800-900 साल हो गए इसको बने हुए, देख लो।
सामने वाला तो गिर गया ऐसे ही था,
हाँ, सामने वाला तो गिर गया गेट, काफ़ी पुराना हो गया, अभी इस पर ध्यान देना चालू किया पुरातत्व विभाग वालों ने। ये देख लो, ये गेट है। अच्छा, हुमायूं के काल से है।
हुमायूं के शासनकाल से।
अच्छा, थोड़ा बताएंगे इसके बारे में, क्या हिस्ट्री है, कैसे क्या है? यहीं खड़े हो जाओ, पहले बातें करते हैं थोड़ी जी।
ये जो है, जब हुमायूं के साथ शेर शाह सूरी की जंग हुई तो हुमायूं यहाँ से मुझेड़ा सादा से निकल कर गए थे ईरान की तरफ।
अच्छा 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 अच्छा
तो जब वो हार गए थे 1538 में, तो उसके बाद वे 1554 में लौट के आए।
जी। हम्म
तो जो उनके सैनिक वैनिक शहीद हुए थे, यहाँ उनकी छावनी थी।
हम्म हम्म
इस पूरे इलाके में इस तरह के मकबरे और बारादरी मौजूद हैं।
हम्म हम्म
तो उस टाइम पे उनकी याद में या उन उस छावनी में जो बड़े ओहदे पे हुआ करते थे वे लोग दफन हैं और उन्हीं की कब्रें हैं।
हम्म अच्छा अच्छा अच्छा।
और इसे लोग धार्मिक हिसाब से भी और वैसे भी काफ़ी मानते हैं और काफ़ी अच्छी चीज़ है, काफ़ी सुकून है, काफ़ी शांति है यहाँ पे।
हम्म हम्म अच्छा, जो ये गांव की बात करें, इसमें बिरादरी खास कौन सी रहती है इस गांव में?
मुस्लिम लोग हैं 100%,
सारे मुस्लिम। मुस्लिम में शिया, सुन्नी, सैयद कैसे सब है?
सुन्नी शिया सब हैं, सब हैं,
अच्छा, बहुत बढ़िया जी। चलिए, अब सभी लोग मानते हैं।
सभी लोग मानते हैं इसे, सभी आते हैं यहाँ।
ये देख लो भाइयों, इसके बारे में बता रहे थे, हमने इनसे बात की, इसका बहुत ही पौराणिक रहस्य है, इसके बारे में बताइए सर, ये क्या है? ये देख लो।
इस चीज़ के बारे में सब लोगों की अलग अलग राय है।
अच्छा, जैसे कि
जैसे कि ये बताते हैं कि यहाँ पर इसे इसके अंदर खजाना था, चोर चोरी करने आए थे, यहाँ को इससे खुलती थी ये, अब नहीं खुल पाती, इसमें हाथ का निशान भी है, पर एग्जैक्टली नहीं कह सकते क्या है, पर उसी ज़माने की है।
अच्छा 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 हम्म हम्म इसको बोलते क्या है सर?
देख बोलते हैं,
देग, इसको देग बोलते हैं भाइयों। यहाँ से ऐसे घूम के खुलती थी, इसके अंदर सुरंग हो सकती है, ऐसा मानना था इनका।
वहाँ पे रखी थी ये, यहाँ पे लिया
अच्छा, अब यहाँ पे लेके आ गए। चलिए, अब हम आपको ये सैयद साहब के मकबरे पे लेके चलते हैं।
ये भी
ये देख लो, संगे मरमर से बना हुआ है और ये जो इसके ये पत्थर है बिल्कुल ठंडे रहते हैं।
संगमरमर से बना हुआ पत्थर, संगमरमर।
देख लो कितनी गर्मी पड़ रही है ना, संगे मरमर बिल्कुल ठंडा है। ये देख लो, हाथ भी लगा के मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन। ये देख लो जी, 1000 साल पुरानी बिल्डिंग है ये। देख लो, बहुत ही बढ़िया जी।
पीओपी दिखाओ इसकी, पीओपी से कैसे लिखा हुआ,
ये देख लो, उस टाइम की पीओपी हम आपको दिखाते हैं। ये देख लो, ये उर्दू में लिखा हुआ है, मुझे तो उर्दू नहीं आती। क्या लिखा हुआ है बताएंगे सर?
अल्लाह
क्या लिखा है?
अल्लाह
अल्लाह लिखा हुआ है, ठीक। ये देख लो भाई, बहुत ही बेहतरीन। ये देख लो, ये इसकी पीओपी है उस टाइम की, ठीक है जी। डिज़ाइन देख लो आप, मुग़ल आर्ट, मुग़ल आर्ट ही बोलेंगे ना इसको।
जी, मुगल शासन
हाँ, ये मुग़ल, और ये लिखा हुआ है यहाँ पर। ये देख लो कितनी बढ़िया चीज़ आज आपको हमने दिखाई। इतनी पुरानी चीज़ें खामखा देखने को नहीं मिलती। ये देख लो, ठीक है। और एक चीज़ और हम आपको दिखाएंगे, ये सैयद साहब का जो घोड़ा था उसका यहाँ पर पैर है, 1000 साल पुराना पैर है। ये देख लो जी, ये जो आप चीज़ देख रहे हैं ना, ये आज भी छपा हुआ है। ये इसकी थोड़ी सी बताएंगे सर हिस्ट्री के बारे में?
हाँ, यहाँ पे लोग आते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं।
अच्छा अच्छा,
और वे उनका जो घोड़ा था उसने एक पैर यहाँ रखा था और दूसरे पैर से वहाँ इसके ऊपर को कूद गया था, दूसरे पैर से, यही बताते हैं लोग।
इसके ऊपर को कूद गया था। अच्छा अच्छा
अब जो कुछ है वो सामने है आपके।
अच्छा, अब सर थोड़ी बात करते हैं, चलते चलते वो वहाँ तक पहुँच जाएंगे बाई के कुएँ तक। ठीक है जी भाइयों, अब हम आपको दिखाएंगे इस यहाँ की एरिया की सबसे बेहतरीन चीज़ बाय का कुआं। आप इसको स्विमिंग पूल भी बोल सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। जब तक वहाँ तक जाते हैं सर, हमें आप ये बताइए थोड़ा सा सैयद हुसैन जी के बारे में बताइए।
ये सैयद हुसैन जी तो थे, ये उस वक्त के यहाँ के सिपह सालार थे।
जी। सिपह सालार।
हाँ, और
1500 ईस्वी के टाइम पर।
1554-55 ईस्वी के, 55-56 ईस्वी के आसपास।
अच्छा अच्छा अच्छा,
तो उन्होंने दोबारा से हुमायूं जी ने जब यहाँ राज किया था आके, तो उस टाइम पे फिर वे गुजर गए थे, तो उनका मकबरा बनवाया गया था।
जी, अच्छा अच्छा अच्छा
ये इसका हिस्ट्री है।
अच्छा,
और यहाँ ये बीच में कब्रिस्तान है, ये कुआं है, ऐसे ऐसे कुएं थे, इनसे पानी ये सब
ये कुआं है, ऐसे ऐसे कुएं थे इसमें। ये देख लो भाइयों, एक ये यहाँ पर कुआं है, ये तो बंद हो गया। अब दिखाते हैं हम आपको असली चीज़। ये है यहाँ की सबसे सुंदर चीज़। वो लिखा हुआ है सामने अष्टकोणीय कुआं, मतलब 8 आकारों का ये कुआं है भाइयों,
आठ कोने हैं।
ओक्टाजोनल वेल। ठीक है जी, ये देख लो आप, ये देख लो कितना बेहतरीन है, बहुत ही बढ़िया जी। और ऐसा कुआं आपने नहीं देखा होगा, आप स्विमिंग पूल भी इसको बोल सकते हैं। देख लो 1000 साल हो गया भाई इसको। ये देख लो, यहाँ से आप देख लो, बहुत ही बेहतरीन। चलिए अंदर चलते हैं। ये देख लो, ये इसकी पेड़ियाँ हैं। तो थोड़ा सा सर हमें इस कुएं के बारे में बताएंगे, ये क्यों बनवाया गया था और कैसे, क्या हिस्ट्री है इसकी?
सर स्विमिंग पूल है, पहले हम नहाते थे यहाँ पे, जब हम अब से कुछ साल पहले हम यहाँ पे नहाया करते थे ऊपर से कूद कूद के।
अच्छा अच्छा जी, अच्छा अच्छा, पूरा भरा रहता था ये।
और पिछले पर जो पर कुआं है मैन नीचे जाके, उसमें गेट है, उस गेट में को पानी आता था,
जी जी, अच्छा अच्छा अच्छा,
ऑटोमेटिकली नीचे से ही पानी आता था।
ये देख लो भाइयों कितना बेहतरीन है ये, बहुत ही बढ़िया जी। ये देख लो, और ये इसकी गुफाएं हैं, ये इसकी गुफाएं हैं भाइयों, देख लो। और ये जो आप देख सकते हैं पता नहीं क्या है, ये ईंट भी नहीं है और पत्थर भी नहीं है, ये किस चीज़ का बना हुआ मेरी तो समझ से बाहर है, आप देख लो। और ऐसे के ऐसे ही खड़ा हुआ है एक हज़ारों सालों से। ये देख लो, इधर से मैं आपको दिखा देता हूँ इसको,
वो है अंदर कुआं जिसमें पानी आता था।
इसमें से पानी आता था भाइयों। ये
आ रहा हूँ मैं, इसे गुफा है, रास्ता है जाने।
नीचे चले जाएंगे, चलिए नीचे चलते हैं।
हाँ,
ये देख लो कितना बड़ा स्विमिंग पूल है, बहुत ही बढ़िया जी।
और इसकी आधी गुफा तो हमने बंद कर दी।
अच्छा, आधी गुफाएं बंद कर दी, क्यों?
हाँ, बस वैसे ही जब कहाँ से आता हूँ
ये देख लो इसमें ये रास्ते हैं, देख लो कितनी साफ सफाई है अभी भी इसमें यहाँ पर, बहुत ही बेहतरीन। मैं सबसे कहना चाहूँगा एक बार यहाँ पर ज़रूर आए भाइयों, मुजफ्फरनगर में बहुत ही बढ़िया जगह है घूमने की। ये देख लो गजब, यह शांत माहौल है भाइयों। ये देख लो भाइयों, यहाँ से देख लो कितना बेहतरीन लगता है देखने में। और ये है कुआं असली, ये देख लो बहुत ही बेहतरीन, गजब। ऐसी ऐसी चीज़ें देखकर दिल खुश हो जाता है, सुकून मिलता है। ये देख लो,
नीचे उतर के बना लेते हैं,
हम नहीं नीचे तो नहीं उतरेंगे, कभी गिर गुरा जाए। ये देख लो नक्काशी देख लो इसके कुएं की आप, ठीक है। अब तो इसका वाटर लेवल नीचा हो गया, नहीं तो इसमें पानी से भरा रहता था भाइयों। ये देख लो।
दोबारा से स्टार्ट करने का प्रोग्राम है कुछ ही दिनों में।
हाँ, अब पुरातत्व विभाग वाले यहाँ पर एक्टिव हो गए हैं, 2-3 वीडियो यहाँ की वायरल हो चुके हैं, तो यहाँ पर अब पानी दोबारा से भरा जाएगा और इसको अच्छा किया जाएगा। ये देख लो बहुत ही गजब। और यहाँ से देख लो कितना बेहतरीन लगता है।
स्विमिंग पूल
और स्विमिंग पूल है, आप देख लो, गुफाएं देख लो आप, ठीक है। और ये तिरंगा भी इस पर चार चांद लगा रहा है जी, ये देख लो।
तो लहरा रहा है तिरंगा इस टाइम।
हाँ, पूरा लहरा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो भाइयों आज की इस वीडियो में हमने आपको दिखाया बाय का कुआं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।